नमस्कार, मैं सुधीर कुमार त्रिपाठी आप लोगों का vidyakul पर स्वागत करता हूँ। बच्चों, आप लोगों को पता है, यदि आप कक्षा 10 में हैं और कक्षा 10 में हैं और आप साइंस में बहुत दिक्कत का सामना कर रहे हैं तो आप बिल्कुल परेशान मत होइए। आपको मालूम होगा कक्षा 10 में जो चैप्टर नंबर 6 है जिसका नाम है जैव प्रक्रम, उसमें एक टॉपिक है जिसका नाम है मनुष्य का पाचन। मनुष्य में जो पाचन होता है वो कैसे होता है, आखिरकार उसके लिए हमारे शरीर में या मनुष्य के शरीर में कौन सा तंत्र पाया जाता है, इसी के बारे में आपको विस्तार से मैं समझाता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं कि खाना हम खाते ही क्यों हैं। तो बच्चों, आप लोगों को मालूम होगा कि रोजमर्रा की जिंदगी को पूरा करने के लिए या रोजमर्रा के जीवन को कार्य में प्रतिपादित करने के लिए, यानी कार्य करने के लिए ऊर्जा की जरूरत होती है और ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए आपको भोजन करना होता है। और जब आप उस भोजन को कर लेते हैं तो हमारे शरीर में उस भोजन का पाचन होता है और पाचन के बाद जब हम उसका ग्लूकोज बना लेते हैं तो हम उसमें ऑक्सीजन को जोड़कर उसे जला देते हैं और जलाने के बाद हमें ऊर्जा प्राप्त हो जाती है। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, खाने का पाचन क्या है आप समझ सकते हैं। बच्चों, यहां पर एक पाइप बना हुआ है, देखिएगा, जो भी हम खाते हैं उसको हम वेस्ट के फॉर्म में यहां पर निकाल देते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि जब हम खाना खाते हैं तो उसमें खुशबू आती है और जब हम सुबह गुड मॉर्निंग करने जाते हैं तो उस खाने में बदबू आती है। तो इसका मतलब यह हुआ कि यह है खुशबू से लेकर बदबू तक का सफर जो हम आपको पढ़ाएँगे। यानी पाचन तंत्र क्या है, तो पाचन तंत्र एक प्रकार का खुशबू से लेकर बदबू तक का सफर है। बच्चों, इसमें देखिए पार्ट कौन-कौन से होते हैं, चलिए हम यहां से समझाते हैं। ये हमारा मुख है जहाँ से हम भोजन ग्रहण करते हैं। ये हमारी ग्रास नली है, यहां पर कोई पाचन नहीं होता। ये हमारा एक छोटा सा पेट है, इसे हम अमाशय कहते हैं। और बच्चों, यहां पर एक बहुत ही कुंडलित संरचना होती है जिसे हम लोग छोटी आंत कहते हैं। उसके अलावा एक बड़ी आंत भी होती है और छोटी आंत के एक भाग को हम लोग ग्रहणी भी कहते हैं। बच्चों ध्यान रखिएगा, खाने का पाचन कहां से प्रारंभ होता है, तो खाने का पाचन मुख से प्रारंभ होता है। कहां पर समाप्त हो जाता है, तो छोटी आंत पर समाप्त हो जाता है। खाने का पाचन सिर्फ और सिर्फ तीन जगह होता है, मुख में, अमाशय में और छोटी आंत में। इसका मतलब यह हुआ कि क्या बड़ी आंत में कोई पाचन होता है, तो आप कहेंगे नहीं सर, बड़ी आंत में कोई पाचन नहीं होता है। बड़ी आंत में केवल और केवल जल और खनिज यानी जो हम पानी पीते हैं उसका अवशोषण होता है, और जो हम खनिज खाते हैं जैसे आयरन खाते हैं, कैल्शियम खाते हैं, इन सब का अवशोषण हो जाता है। लेकिन अब आप हमसे यह भी प्रश्न करेंगे कि सर ये बताइए, जल और खनिज का अवशोषण तो बड़ी आंत में होता है, लेकिन छोटी आंत में क्या होता है? तो बच्चों, जितना भी हम खाना खाते हैं जैसे कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, इन सब का अवशोषण कहाँ होता है? तो छोटी आंत में होता है। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, हमारे मुख में दांत होते हैं। दांत कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के दांत होते हैं, कृंतक, रदनक, अग्रचवर्णक और चवर्णक। इसीलिए मनुष्यों को विषमदंती कहा गया है। और दांतों की जो कठोरता होती है वह इनेमल के कारण होती है। बच्चों, अब आप यही सोच रहे होंगे कि आखिरकार जो हम खाना खाते हैं उस खाने का होता क्या है। तो सुनिएगा, जब हम खाना खाते हैं तो हमारे शरीर में एक यहीं पर एंजाइम निकलता है। और बच्चों, एंजाइम क्या है? एंजाइम एक प्रकार का प्रोटीन है, और हां, एंजाइम एक प्रकार का उत्प्रेरक भी है। हम इसे क्या कहते हैं? हम इसे उत्प्रेरक भी कहते हैं। यह उत्प्रेरक का अर्थ होता है कि किसी भी क्रिया को बढ़ा देना। तो बच्चों ध्यान दीजिएगा, एंजाइम हमारे पाचन की प्रक्रिया को बढ़ा देता है। तो मेरे कहने का मतलब आप समझ रहे होंगे, यदि आप पाचन क्रिया बिना एंजाइम के करते हैं तो आपकी पाचन क्रिया संभव नहीं हो पाएगी। इसीलिए पाचन क्रिया के लिए आपके पाचन तंत्र से एंजाइम निकलना अत्यंत आवश्यक हो जाता है। जैसे मुख में एक एंजाइम होता है, उसे हम कहते हैं एमाइलेज, और एमाइलेज नाम का जो एंजाइम है वह किस चीज के पाचन में मदद करता है? तो वह स्टार्च के पाचन में मदद करता है। अमाशय में एक पेप्सिन नाम का एंजाइम होता है, आपको मालूम होगा। इसी तरीके से अग्नाशय में एक ट्रिप्सिन नाम का एंजाइम होता है। और हां, हमारे अमाशय में एक बहुत ही भयानक एसिड होता है जिसे हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहते हैं, जो हमारे खाने को अम्लीय बनाता है और पेप्सिन नाम के एंजाइम को पेट में एक्टिव करता है। इसी प्रकार से आप जानते हैं लीवर हमारे शरीर में सबसे हैवी ऑर्गन है, यानी सबसे बड़ा अंग होता है। और हां, लीवर सबसे बड़ी ग्लैंड भी होती है। लीवर बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, यहां से पित्त रस निकलता है और पित्ताशय में भंडारित होता है। पित्त रस वसा के पाचन में बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। बच्चों ध्यान रखिएगा इस बात को। तो बच्चों याद रखिएगा, जो मैं आपको समझा रहा था। इसका अर्थ यही हुआ कि पाचन क्रिया के लिए पाचन तंत्र होता है जो मुख से प्रारंभ होकर गुदाद्वार तक जाता है। इसे हम आहार नाल कहते हैं, एलिमेंट्री कैनाल के नाम से जानते हैं। आपको पता होगा यकृत यानी लीवर और अग्नाशय में भोजन नहीं जाता, लेकिन फिर भी यह पाचन में भरपूर मदद करने का कार्य करते हैं। और पाचन में सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है एंजाइम, जो कि पाचन की प्रक्रिया को बढ़ा देती है। एंजाइम को ही हम क्या कहते हैं, हम उसे प्रोटीन के नाम से भी जानते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये क्लास बहुत अच्छी लगी होगी। तो बच्चों, इसी प्रकार से जैव प्रक्रम में उत्सर्जन तंत्र, श्वसन तंत्र भी हैं और परिवहन तंत्र भी हैं, जो मैं आपको अच्छे से समझाने का प्रयास करूंगा। धन्यवाद बच्चों, thank you.